बिसमिल्लाहिरोह्मानिरोहीम मैं आपका होस्ट अक्तर स्रेमान आपको आपके अपने चैनल प्लांट्स इंसाइडर में खुशामदेद कहता हूँ आज की वीडियो में हम प्लांटर बिनाने जा रहे हैं स्टायरोफों बॉक्स से यह मैंने अल्रेडी प्लांटर एक बनाया हुआ है यह आप देख सकते हैं और एक यह मैंने बनाया हुआ है अलोवेरा के लिए यह मैं आपको ख्लोज करके दिखाता हूँ कि कौन से प्लांट इसमें हमने लगाए हूए है यह मनी प्लांट है हार्ड प्लांट यह भी मनी प्लांट है यह स्पाइडर प्लांट लगाया हुए है यह परपल हार्ड प्लांट है यह भी मनी प्लांट है और एक यह छोटा नीचे परपल हार्ड प्लांट लगाया हुए है ये Syngonium लगाए हूए, ये आप देख सकते हैं, ये Spider Plant लगाय हूआ है, और इसमें जो है스ट आलोवेरा मैंने लगाए हूए, डो आलोवेरा लगाय हूए, ये outdoor मैंने रखा हूँ है और इसमें मैंने थारे indoor plants लगाये हूए है वो aloe vera मैंने लगाए हुए दो aloe vera लगाए हुए यह outdoor मैंने रखा हुए और इसमें मैंने सारे indoor plants लगाए है एक मेरे पास यह अभी styrofoam box पड़ा हुआ है इसको अभी हम utilize करेंगे इसमें भी हम plants लगाएंगे इसको मैं fill करता हूँ मट्टी के साथ और फिर आपसे दुबारा शेयर करता हूँ यह देखें सैफ्रॉन सैफ्रॉन की routing नीचे कितनी जबरदस हुई है और इसको सीधा करके मैं दिखाता हूँ यह देखें उपर भी कितने जबरदस plants हैं इसको भी मैं report करने जा रहा हूँ इसको भी इस ही में हम लगाएंगे styrofoam box में box में मट्टी मैंने भर ली है और plants भी select कर ली है जो मैंने इस box में लगाने हैं यह सैफ्रॉन है सैफ्रॉन के bulks देखें सैफ्रॉन लगाऊंगा इसमें यह भी सैफ्रॉन है सैफ्रॉन के bulks और roots आप देख सकते हैं कितनी जबरदस grow कर रही हैं यह money plant है यह लगाऊंगा मैं इसमें और इसके इलावा यह spider plant है यह लगाऊंगा यह भी spider plant है यह लगाऊंगा और इसके लावा यह devil's backbone की cuttings हैं जो मैंने लगाई हुई थी इनकी rooting जो है वह अच्छे से start हो गई हुई है अभी जो है यह गर्मियों में बहुत अच्छे से grow करेंगे तो यह भी मैं इस box में लगाऊंगा अभी मैं plants जो है वह box में लगाता हूं यह सारे plants फिर दुबारा आप से share करता हूं कि कैसा result जो है कितना जबरदस result हमें मिलता है कितन अब आपको बता दिया था जो plants मैंने select किये थे इस तीसरे box के लिए यह डेवल्स बैकबोन है यह तीनो तीन plants डेवल्स बैकबोन के हैं यह यह भी डेवल्स बैकबोन है spider plant है यह सेफ्रॉन लगे हुए सारे और यह भी spider plant है छोटा सा और यह वनी plant है यह सारे plants मैंने लगा दिये हैं यह देख सकते हैं आप तीनों box जो है बहुत जबरदस लग रहे हैं यह बहुत जबरदस आइडिया है कि आप styrofoam box को use कर सकते हैं as a planter यह information थी जो मैंने आपसे इस video में share करनी थी next video में किसी नई information के साथ आपसे मुलाकात होगी तब तक के दूसरों का ख्याल रखें और प्लांट से प्यार करें पाकिस्तान जिन्दाबाद